अगरवाल किचन में दोस्टों आज में बनाने जा रहा हूँ टोमाटो पुलाव और इसे तवा पुलाव भी बोला जाता है मुंबई टोमाटो पुलाव भी बोला जाता है ये एक ऐसी डीश है जो मुंबई में अकसर आपको गलियों में जहां भी फास्ट फूड वगरा है या रेस्टोरेंट हैं चोटे डाबे टाइप के हैं वहाँ पर अकसर यह बनाया जाता है और लोग इसे बहुत पसंद से खाते हैं चलिए आए आज में इसको ट्राइक करते हैं और हम इसे बहुत सिंपल तरीके से बनाएंगे बिल्कुल मतलब इसमें कोई ऐसी चीज़े न एदर्क और लशन को दो थIns कर लिया ली या लशन की और एक तूड़ा लिया अदरैक का उसको हमने कद्धुकस कर लिया है हरी मिर्च दो तिन ली हैं इनको बारिक कट कर लिए और यह चावल जो हैं हमने पहले से ही उबाल करके रख लिए हैं और उबालते टाइम पानी में थोड़ा सा जीरा हमने मिला है था और देख सकते हैं आप चावल कितना बढ़िया खिला खिला चावल बनाए बासमधी चाव सबसे इंपोर्टेंट चीज जो है खास चीज जो इसमें आज मैं दिखाने जा रहा हूं यह कड़ाई है यह बड़ी सी कड़ाई है और काफी हेवी सोल है इसका जो तला है बहुत भारी है और यह बहुत पुरानी कड़ाई है तो दोस्तों आज एक खास बात आप नोट करे पुरानी चीज़ों को भूलते जा रहे हैं लेकिन कुछ पुरानी चीज़ें हमारे घर की शोबा बढ़ाएंगी और खाने में नया स्वाद लेके आएंगी तो पुरानी कड़ाई है जिसमें पूरी अकसा तली जाती थी घर में कोई रिश्यदार वगर आते थे तो इसको निकालके हमने आज ट्राइ करना चाहा है कि इसमें पुलाव बनाएंगे और देखते हैं बहुत मज़ेदार पुलाव बनेंगे चलिए आगे पहले तेल दाल देते हैं थोड़ा सा तेल थोड़ा सा गरम होने दें दोस्तों तेल गरम हो गया है और इसमें अब हम मिलाएंगे आदा चम्मच जीरा और अच्छी तरिके से घर्म हो गया है और इसमें अब हम मिला लेंगे प्याज अब जिल्कुल धाबे वाली धाबे वाला मदा आने वाला है कि तड़ा इसकी भारी है और गयाज भी हमने अच्छी है पेज कर रखा है कि यह मंदी गयाज के बनने वाली पीज नहीं है पुरासा चला दें इसको कि तेज गयाज के हम भून रहे हैं इसको तो प्याज जल्दी भून जाएगी गोटिन विनट चलाने से ही यह जह भून करके प्यार हो जाएगी प्यार बढ़िया भून रही है और इसमें हम हरी मिर्च साथी, इसमें हरी मिर्च मिलाने के बार साथ इसमें मिलाएंगे हद्रत और लसन हमने वारीक कस लिया था जा अच्छी महे दिशने आने लगी है उतिती मसाला यह जो कड़ाय में इस तरीके से बहुंब रहे हैं अच्छी महक आ रही है क्योंकि नॉर्मल जो हम बतन लेते हैं काफिक क्लोस से होते हैं तो उन्हें वह खुलके महक नहीं आ पाती है और दूसरी बात क्या होता है कि कही न तहीं हम लिविट में उसको सेटते हैं और यह जो तेज याज के किसी चीज को बनाते हैं तो उसका पे नहें धू आख गून गया है और इस में अब हम हल्दी मिलाएंगे फोड़ी सी हल्दी जिक agreement नहीं हए लाल मिच ज़belsित मैं好好 लगवट को और है दलो किनमक इसमें मिला लेंगे एक टीस्पून दॉमातर मिला लेंगे ज़िस तलाव ने जड़ कुटी हिना पने गए आनिन रादुका छाखिए शेश के से इसी ने में दो राव गराम शाला में लावनी है इसे पर चलारे हैं मासाला बहुत बरिया तरीके से भून लिया है और यह के मांई हे बह法 स्वाज एसे आने वाला है जदिये मासाला भून गया और इसे ओर हम चाओल बिना लेते हैं चाओल को खुला हुबा करके डालेंगेते से तो खुले भी इता है तरीके से जो तो आप घर को भी धाबा बना सकते हैं बस आपका इंट्रेस्ट होना चीए क्योंकि हर बात में आप हम धाबे में भागते हैं लेकिन हाला कि हमारे घर में हर चीज मौदूर होती है तो थोड़ा सा ताइम हमें किचन को देना होता है होत भड़िया तरीके से देख सकते हैं यह चावल आगें से और वीचे से उपर तक इसे मिलाते हैं चलें इसको कि दोस्तों चावल पूरी तरह से मिक्स हो गए हैं और इसमें अब हम उपर से थोड़ा सक दनेया डाल देते हैं दनिया तो नाम ने काट लिया है भी दोस्तों धाबे जाने की बिल्कुल भी जुरत नहीं है और आप यह देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना भड़िया तरीके से यह बन चुका है और कहीं न कहीं आप भी चीज को जरूर ट्राइ करेंगे आप इसे जो नाम देना चाहें तो दे सकते हैं मुंबाई पुलाओ के दीजिए या घर का धबा पुलाओ के दीजिए जो भी है हमारे चावल तो बहुत मज़ेदार बंतर के तयार हैं